गुड मार्निंग टू आल आप यो मैं आसुतोस रंजन दफ लेटफॉम आरवी एलपी के चैनल पे आपका श्वागत करता हूं और हम लोग जो है फिटर, डिजल मेकेनिक, वेल्डर, टर्नर, आरेसी ट्रेड से रिलेटेड जो लोग हैं उनके लिए जो सिविटी टू में आ अच्छे-चे कंसेप्ट हम लोग समझते हैं कुछ जो आपको याद करने लाइक चीज होता है उसको हमने ट्रिक से भी बताने का कोर्शिस किया है कि कैसे आपको उसको याद करना है तो आज का जो नया स्रीज है उसमें हम लोग प्रशनों का बच्छार जो है उसको सुरू क करते हैं और आज का जो पहला प्रश्न है वो आपके सामने एह रहा स्क्रीन पर तो देखिए यह है दा हीट एनरजी रिलीज इज मेजर बित दे हेल पॉप निर्मुक्त उस्मा का मापन किसकी सहायता से किया जाता है यह आपको बताना है किसकी सहायता से हम लोग निर्मुक्त जो उस्मा होता है यानि कि जो आपका हीट एनरजी रिलीज हो रहा है कहीं से उसको हम लोग कैसे मेजरमेंट करते हैं यह हम लोग को बताना है कि जो आपका निर्मुक्त उस्मा निर्मुक्त उस्मा का जो मापन किया जाता है किस डिवाइस की मदद से किया जाता है आप्श जो भी लोग लाइब में जुड़े हुए हैं आप अपना एंसर को रिपलाई किजेगा और जदी आप खुद का मुल्यांकन करने का भी एक मौका मिलता है आपको कि ताकि आप कितने सवाल का जवाब दे पा रहे हैं ये खुद समझ पाएं तो इसका जो सही उत्तर होगा आप सबको पता होगा में भी इसका सही उत्तर आपका कैलोरी मिटर यानि की ओप्शन सी होगा ओप्शन सी होगा कैलोरी मिटर ओप्शन सी इसका राइट एंसर है इनर्जी मिटर जो है इनर्जी मिटर का काम होता है इलेक्टिकल इनर्जी को मेजर करना इसका काम है इलेक्टिकल specifically मेजर करता है तापमान का मापन करना हिसका काम है केलोरी मिटर जो आपका उस्मा का हीटेनर्जी रीजे हो रहा है उसको मेजर करने काम करता है यह आपका जो केमिकल RM होता है या आपका फिजीचल चेंज हो रहा है याँका रासाइनी का Ho रहा है या आपका भौतिकी परिवर्तन हो रहा है, फिजिकल चेंज हो रहा है, तो उसमें जो heat release होता है, heat जो बाहर निकलता है, उस heat से आपका बाटर रखा जाता है, पानी रखा जाता है, वो पानी उस heat को एबजॉर्ब करता है, और कितना उसका temperature बढ़ा, इस चीज से measurement करके, हम ल किसका तो आपका फिजिकली चेंज हो रहा है, ये चेमिकली reaction कर रहा है, उस temperature को measure करने, उसके energy को measure करने के लिए केलोरीटर का इस्तेमाल करते हैं, कैलोरी मITर का परियोक करते हैं, इस का जो शुर blinkन, कि तो प्यक्ति जो ऐसे की मेजर मेंट करने के लिए भ्यक्ति, जो घोज तो आसा प oder को शोचिए थैजो से जोशेफ जोशेफ ब्लाइक जोशेफ ब्लाइक नाम के ग्बैग्यानिक थे उन्हों नहीं में कि चैलोरी मीटर का इस्तेमाल किया था निया आपका और मेजरमेट करने केने के लिए इसकाक। करने के लिए हम लोग इनिमो मिटर का इस्तेमाल करते हैं तो यह आप समझ गए हैं याद भी होगा तो और बेहतर है और जो भी लाइब में जुड़े हुए हैं वो लोग रिपलाई किजेगा और वीडियो को लाइक और सेर किजे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेर किजे इसको देखिया अगला सवाल है आपका दे इंस्टुमेंट यूज फोर मेजरिंग एयर प्रेसर इज कॉल्ड बायू दाब को मापने के यंत्र को काते हैं हमने आपको बार बारे बात बताया है कि ये जो भी सवाल रहता है आपके ट्रेड से रिलेटेड जहां कहीं भी परिच्छा हुआ है उस सब कहीं न कहीं का ये पुछा हुआ सवाल को लेकर कहीं हम लोग आते हैं चाहे आयो एफ फीटर का ये सवाल है जो आपको दीख रहा ह RRV का सवाल होता है DMRC का यानि की देली मेट्रो का IOF का मतलब होता है Indian Ordnance Factory का सवाल है या वेल सेल गेल जो भी आपकी नवरतन कमपनिया है उससे सवाल पुछा गया जो सवाल रहता है उसी सवाल को लेकर के हम लोग अकसर यहां पे आते हैं तो आपसे पूछ रहा है कि आपका air की pressure, air pressure measurement करने के लिए बायू दाब को मापने के लिए किस यंत्र का, किस instrument का, किस device का उप्योग करते हैं क्या वो यह नीमो मीटर होता है अभी हमने आपको बताया कि यह नीमो मीटर जो होता है वो आपका air के velocity को measure करता है यानि कि बायू के बेग को measurement करता है कितनी velocity से बायू आगे बढ़ रहा है यह आपको measurement करता है बैरो मीटर है, हाइगरो मीटर है, थर्मा मीटर है तो आप जो है इसका सही उत्तर जो है वो आपका B, इसका right answer है बैरो मीटर जदी आप जानते हैं तो reply किजिए, इनीमो मीटर आप जान रहे हैं कि बायू के बेग को measure करता है बायू के बेग को measure करता है, बैरो मीटर आपका pressure को, air pressure को यानि कि बायू दाब को measure करता है बायू दाब को measure करता है जो आप से पूछा गया हाईग्रोमीटर जो है वो आपका humidity को atmospheric humidity को humidity को measure करता है आदरता को measure करता है thermometer जो है वो आपका तापमान को यानि कि temperature को measure करने का काम करता है तो ये आप समझ गए है कि आपका measurement जो है कौन सा instrument किस चीज को measure करता है ये आप समझ रहे हैं आप जदी जानते हैं तो answer इसका reply कीजे comment कीजे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक share कीजे चलिए देखिए अगला सवाल पर हम लोग चलते हैं अगला सवाल है सीर की सुरच्छा के लिए उपयोग करते हैं ये आयो ये फीटर में ये भी सवाल पुछा गया है जैसे ये आपका safety से related सवाल है और safety से related सवाल के लिए आपके पास एक mental ability होना जरूरी है answer देने के लिए आप जो है पढ़ करके answer दे सकते हैं आप जोदि बढहा प्योंके लिए गैंसर दे सकते हैं तो ये आपका क्या है कि सीर की सुरच्छा के लिए हम लोग क्या उपयोग करते हैं hard hat how topy kats kats a.b hard hat 250 जो कैप होता है, टोपी जो होता है, हैट्स जिसको बोल रहे हैं, उसका इस्तमाल करते हैं, हेलमेट का इस्तमाल करते हैं, कैप का इस्तमाल नहीं करते हैं, या इसका इसका इंसर जो है, सही उत्तर है, डी इसका सही उत्तर है, कैप जो हम लोग लोकल गर्मियों से बचने के ल भी आप किसके लिए होता है तो जो आपको का म करते हैं मतलब ठूड़ा साघ जो Smith होता है वो आपका सुफरवाइजर के लिए होता है जो आपका न धलु किलर का होता है वेलेक्टिसियन का होता है हर का अलग अलग कलर है और अलग अलग टाइपस के लोग उसका इसत密ल करते हैं ठीक है Heelmet अप समझते हैं यह आप का शीर की सुरच्छा के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और कहीं भी इंडिस्ट्री में बर्क होता है तो ये दोनों का ही इस्तेमाल किया जाता है यानि कि D option इसका right answer है देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं और अगला सवाल रहा आपका पैर की सुरच्छा के लिए पहनते हैं ये आपका RRB गोरकपूर में पुछा हुआ है लोको पाइलेट का एक्जाम जो 2001 में हुआ था उसमें पूछा गया सवाल है पैर की सुरच्छा के लिए क्या पहनते हैं क्या हवाई चपल पहनते हैं कैनवास सू पहनते हैं लेदर सू लिए उपर्युक्त सभी होगा तो फ्रत आपको लग रहा है कि इसका आंसर उपर्यूक्ट सभी नहीं होगा यह इनडिश्ट्री के लिए आप से पूछा जा रहा है कि अधिक पैर की शुरच्छा के लिए क्या पहंगते हैं तो जो आपका कैनवास सू होता है, हवाई चपल होता है, जदि आपका भारी चीज कुछ भी पैर पे गिरेगा, तो आपको डैमेज कर देगा, पैर को सुरचित नहीं रख पाएगा, लेदर सू जो होता है, वो आपका, जिसको हम लोग इंडस्ट्रियल सू भी बोलते हैं, उ जो कपड़ का एक सू जाता है, जुत्ता जो आता है, जो बहु जादा आपका अपका फैसनेवल है, जो फैसन में जो लोग राते हैं, वो लोग भी इस्तेमाल करते हैं, तो कैनवास सू जो है, उसका इस्तेमाल, और लेदर सू में भी आपका जो नॉर्मल लेदर सू जो हम को हाड कर दिया जाता है ताकि कोई भी चीज आपका उस पे गिरता है तो आपके पैर को डैमेज होने से बचा पाए ठीक है देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग चलते हैं अगला सवाल रहा आपका कि इस सब आयो यह फीटर में 2015 में सवाल पुछा गया है आख की आपका काम होता है या कुछ काट पीट हो रहा है जहां से चीजे उड़ सकता है जैसे लेथ मसीन पे भी आप काम कर रहे है उसमें जो चीप जो निकलता है वो चीप आपके आख में चला जाए आपके आख को डैमेज नहीं कर दिया करे इससे बचने के लिए डैमेज ना हो इससे बचने के लिए आँख की सुरच्छा के लिए हम लोग क्या चीज परियोग करते हैं, क्या वो गोगल्स परियोग करते हैं, गलासेस परियोग करते हैं, फेस सिल्ड परियोग करते हैं या उपरियुक्त सभी, तो इसका सही जवाब जो होगा, उपरियुक्त सभी, यानि आपका चस्मा ही है तो उसके से भी आप क्या कर सकते हैं आपकी सुरच्छा कर सकते हैं देखेए अगला सबाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं इंस्टुमेन्ट फोर मेजरिंग लो टेमप्रेचर इज कॉल कम तापमान को मापने वाले यंत्र को कहा जाता है मतलब instrument for measuring low temperature low temperature को measure करने वाला instrument होता है उससे हम लोग क्या measurement करते हैं क्या यह diagometer है, diagometer है, cryometer है, chromptometer है या आपका simometer है तो यह आप से सवाल पूछा जा रहा है कि आपका instrument है, जो कम temperature को measure करने वाला instrument है उस temperature को, कम temperature को measure करने वाला instrument है उस temperature को हम लोग क्या काते हैं किस यंत्र से measure करते हैं यह आपको बताना है तो आपको जवाब देना है कि कौन सा यंत्र जो है जिससे low temperature को measurement करते हैं लो temperature जो measure करने के लिए जो हम लोग instrument यूज करते हैं वो आपका cryometer का इस्तेमाल करते हैं यानि कि option B इसका right answer है option B इसका right answer है डाइगो मीटर जो instrument होता है यह भी आपका एक instrument है और इस instrument का उपयोग हम लोग करते हैं electrical conductivity को measure करने के लिए electrical conductivity को measure करने के लिए conductivity को measure करने के लिए मापने के लिए मापने के लिए यूज करते हैं cryometer आप low temperature को measure करने के लिए आपका cramptometer जो है cramptometer जो है इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं color perception को measure करने के लिए warn bivedy को मापने के लिए जैसे जिसको आपका color blindness जो आप सुने होंगे कि color को नहीं पहचान पाता है तो इसको color कौन से color को नहीं पहचान पा रहा है इसको आम लोग कैसे measurement करते हैं तो cramptometer जो है टोप्टो मीटर जो है उससे measurement करते हैं यानि कि आप इसको लिख सकते हैं color perception color perception यानि कि warn bivedy burn bivedy को मापने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं साइमो मीटर जो है साइमो मीटर का इस्तेमाल हम लोग किसके लिए करते हैं तो साइमो मीटर जो होता है बेव की motion मापने के लिए इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं यानि कि तरंग की गती तरंग की गती गती मेजर करने के लिए इसका यूज हम लोग करते हैं साइमेमो मीटर साइमेमो मीटर इसका इस्तमाल हम लोग किसके करते हैं तो आपका बेव की मोशन के लिए बेव में आपका बेव जो होता है उसको एक point से दूसरे point तक कितना किस speed से किस गती से जा रहा है उसको major करने के लिए साइमो मीटर का इस्तेमाल हम लोग करते हैं समझ गये हैं बात को देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग चलते हैं यह सारा जो सवाल इस टाइब का जो सवाल आ रहा है यह आपसे ट्रेड में भी कहीं ने कहीं पूछा गया है रेलवे में भी आपसे इस तरह का सवाल पूछता है जिसकी आप सपना को लेकर के तैयारी कर रहे हैं आप देख रहे हैं बाकि आपसे जदी जनरल कंपटिशन आप किसी भी तरह का देते हैं चाहे हूँ आपका बिहार SAC का हो या कोई भी आपका जो समान तोर पे जो परिछाएं होती है उसमें आपका यह तरह का सवाल आपसे एक दो इंस्टूमेंट का पूछा जाता है आदरता मेजर करने के लिए कौन सा दिवाइस यूज़ करते हैं या आपका electrical conductivity मेजर करने के लिए कौन सा इस्टमाल करते हैं color perception मेजर करने के लिए burn भीवेदी मापी जो है उस कौन सा एंत्र होता है तो इस तरह का सवाल आपसे पूछा जाता है तो इस तरह का दोनों साइड में आपका सवाल यह जो discussion हो रहा है यह आपको दोनों साइड में helpful करेगा दोनों तरफ में आपको मदद करेगा जो आप trade theory जिस सपना को लेकर के आप पढ़ रहे हैं उसके लिए भी या आप दूसरे परिच्छा जो देते हैं उसमें भी यह काम देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं और अगला सवाल रहा आपका वीच डिवाइस इस तू मेजर देप तॉप ओस ओसीन ओसीन मतलब महा सागर की गहराई को मापने के लिए किस उपकरन का उपयोग किया जाता है यह CRPF constable का ट्रेट्समें जो परिच्छा गया है यह सवाल आपसे यह पूछ रहा है कि आपका देप तॉप ओसीन महा सागर की गहराई मेजर करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं सब लोग जानते हैं कि आपका समुन्द्र की गहराई या आपका महा सागर की गहराई बोला जाए उसको मेजर करने के लिए फैदो मीटर का इस्तेमाल हम लोग करते हैं यानि कि option C इसका right answer है Lexometer, Lexometer जो है वो आपका LUX यहाँ पे spelling होना चाहिए था Lexometer जो होता है light की intensity measure करने के लिए इस्तेमाल करते हैं यह हला कि LUX होता है LUX Lexometer जो होता है यह आपका light की intensity यानि की परकास की तिर्वता मेजर करने के लिए light की intensity light की intensity इस्तेमाल करने के लिए यानि की परकास की तिर्वता मेजर करने के लिए नैनो मीटर जो होता है वो आपका धूरी को रिपर्जेंट करने का 10 के पावर माइनस 9 मीटर को यह रिपर्जेंट करता है इससे हम लोग measurement करते हैं फैदो मिटर समून्दर की या महासागर की गहराई measure करता है hydrometer हाइडो मिटर जो है वो आपका क्या measurement करता है तो density measure करता है यहीं कि घनत को measure करता है इसको आप lektometer भी बोल सकते हैं जो relative density को measure करता है यानि कि आपका किसी के सापेच में किसी के सापेच में डेंसीटी क्या है उसको मेजर करता है और लेक्टोमीटर से ही हम लोग दूद की सुधता को मेजर करते हैं यानि कि प्यूरिटी ओप मिल्क को मेजर किया जाता है लेक्टोमीटर हाइड्रोमीटर से क्या मेजर करते हैं हम लोग डेंसीटी मेजर करते हैं य ि यह सभाल है आपसे प्रिक पंच का प्रियोग किया जाता है con Monta एक ए या टू पने के लिवे या सी अधिन पंच के साथ में या फोर मसिनिंग कर्ज अब पंच जो होता है सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे पंच पे पंच क्या होता है तो पंच एक आपका मार्किंग डिवाइस है और कैसा मार्किंग डिवाइस है तो परमानेंट मार्किंग डिवाइस है जैसे कहीं पर आपको होल करना है तो होल करने के लिए हम लोग जिसके लिए मार्किंग मीडिया हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जिसमें वाइट वास, पार्सियन ब्लू, कॉपर सलफेट यह सावाता है, इसका घोल से हम लोग बर्कपिस को रंग देते हैं, और रंगने कबाद उहां पर मार्क करते हैं, लिकिन जदी यह चीज जो हता है, ते टेलर मास्टर के पास गये हैं, और टेलर मास्टर के पास आप जो है, रेक्टेंगुलर में सट का कपड़ा आप देते हैं, या पैंट का कपड़ा आप देते हैं, तो आप जदी उसको सीते हुए देखे होंगे, तो आपके नाप के अनुसार ओ क्या करता है, पहले मार्क कर मेकेनिकल बर्क में जैसे आप काम करते हैं कहीं पर भी तो आपके पास सीट आता है या आपके पास कोई भी लोहा का आपके पास बर्क पीस आया है आयरन आया है किसी भी मेटल का आया है तो इसमें आपको मार्किंग करना जरूरी होता है मार्किंग करने के बाद ही आप कट कर आप अपना बर्कफिस को निकाल सकते हैं आप अपने जो जॉब है जिसका आप इस्तेमाल किजेगा उसको आप निकाल सकते हैं तो उस जॉब को हम लोग क्या करते हैं उस जॉब को हम लोग जो मार्किंग करने के लिए जो हम लोग पर्मानेंट मार्क करने के लिए जो हम पंच होता है तो हर किसी का पंच का इंगल होता है वो अलग होता है तो यह जो आपका प्रिंक पंच जो होता है प्रिंक पंच जो होता है उसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं to make a small mark छोटे चिन बनाने के लिए हलका चिन बनाना है तो इसके लिए हम लोग इसका इस्तमाल करते हैं यहनि कि B इसका right answer है ठीक है enlarging the mark मार्क को बड़ा करने के लिए हम लोग सेंटर पंच का ही इस्तमाल करते हैं सेंटर के लिए सेंटर पंच का अभी हम लोग करते हैं ठीक है तो यह आपका इसका सही उत्तर आपका भी हो जाएगा यानि कि to make a small mark छोटे चिन बनाने के लिए प्रिंक पंच का इस्तेमाल हम लोग करते हैं ठीक है देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं और यह रहा आपका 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 अगला सवाल center punch point है जैने angle usually in degree में बताना है केंद्रक punch की नोक का कोन समाननेत होता है डिगरी में आपको बताना है यह आपका सवाल पुछा हुआ है 30 या 120 यानि कि 30 और 120 डिगरी तो आपको बताना यह है कि center punch का जो इंगल होता है वो आपका कितना डिगरी का होता है तो center punch जो होता है कुछ इस तरह का center punch होता है जिस पे हम लोग punching करते हैं तो इसका जो इंगल होता है ना इसका जो इंगल होता है वो आपका generally जो होता है 90 डिगरी का ऐसे रहता है लेकिन जरूरत के हिसाब से 60 degree का भी बनाये जाता है यानि कि आप कह सकते हैं कि 60 degree to 60 degree या 90 degree या 90 degree तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा C इसका right answer है C इसका right answer है लेकिन इससे पहले वाला सवाल की जदी हम लोग बात करें यह सवाल आप समझ गया होंगे तो इस सवाल में जदी हम लोग देखे प्रिंक पंच का एंगल कितना होता है जदी इसमें आप से पूछा जाए कि एंगल इसका कितना होता है तो इसका एंगल जो होता है 30 degree का एंगल होता है 30 degree का एंगल होता है अगले सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं, देखिए अगला सवाल रहा, डॉट पंच का उप्योग किस के लिए किया जाता है, ये DMRC में फीटर में 2017 में सवाल पूछा गया है, ये लाइन को चिनहित करने के लिए, या या दास्त हेतू निसान बनाने के लिए, या जॉब को पकड़ने के लिए, या छिद्रो का पता लगाने के लिए, नहीं होल का पता लगाने के लिए, हमने आपको बताया था कि पंच मार्किंग डिवाइस है, ये आपको मार्क करके देता है, डॉट पंच है, डॉट का मतलब होता है, या याद करना, अरे बड़ा डॉट हो रहा तो यादास्त के लिए निसाना बनाने के लिए कि आपको याद रहे उसके लिए हम लोग क्या करते हैं उसके लिए हम लोग क्या करते हैं डॉट पंच का इस्तेमाल करते हैं यानि कि इसका सही उत्तर आपका बी इसका राइट एंसर हो जाएगा भी इसका right answer हो जादेगा या दास्त हेतू निसाना बनाने के लिए हम लोग dot punch का इस्तेमाल करते हैं dot punch का इस्तेमाल हम लोग करते हैं देखिया अगला सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं और यह आपका अगला सवाल रहा कि triangular scraper के cutting edge grind होते हैं triangular scraper जो होता है उसका grinding करने के लिए triangular scraper के लिए cutting edge grind करने के लिए यह सेल बोकारो अस्टील प्लांट में पूछा गया सवाल है 70-75 degree है यहां पर यह वाला degree का कोन है 81-87 का 45-50 का 55-60 का यह आपका triangular scraper के cutting edge जो होते हैं कितने degree के कोन पे कितने degree के angle पे आपका होता है तो triangular scraper का cutting edge जो grind होता है वो आपका 55-60 degree का यानि कि D option इसका right answer है D option इसका right answer है D option इसका right answer है और इसको याद रखना है कि triangular scraper का cutting edge होता है वो कितने degree पर grind किया हो रहता है तो आपका 55-60 degree के angle पे आपका ट्रेंगलोर स्क्रैपर ग्राइंड किया हुआ रहता है देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं अगला सवाल रहा आपका निम्न में से पुल टाइप स्क्रैपर कौन है या RRB मुंबई में, ALP में ही जिस सपना को लेकर के आप पढ़ रहे हैं उसी का सवाल पुछा गया है कि जो आपका निम्न में से पुल टाइप स्क्रैपर कौन है जो निम्न की तरह का स्क्रैपर दिया गया है इसमें पुल टाइप का स्क्रैपर कौन है 2005 में सवाल पुछा गया है पूल टाइप होता है। आपका होण गता है। दो बड इंगलिस में होता है, पुल और पुस, तो पुस मतलब धक्का देना होता है, पुल मतलब घीचना होता है, तो इससे घीच करके हम लोग क्या करते हैं, खीचने वाला से हम लोग स्क्राइब करते हैं, मतलब ऐसे लगा करके, ऐसे ऐसे खीचा जाता है, जैसे इसका बन आप को कि भाना रातरा है उसको हटाना राता है तो उसको हटाने के लिए हम लोग किसका इस्थमाल खरते है कि अस科ड करते हैं ठीक हaison seconds से आपको में परकिल्यक होता है जहां से आपको मेंच OUR लोग या उसको हटाना है तो उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं बात के लिए समझ गया है देखिए अगला सवाल के तरह हम लोग चलते हैं और ट्राइए अस्क्वाइर का परियोक कहां किया जाता ये भी आपका अररभी गोरक गोरकपुर में सवाल बूचा गया है 2003 में 45 डिग्री जाचने के लिए 45 टू 90 डिग्री जाचने के लिए 90 डिग्री कोन जाचने के लिए इन में से कोई नहीं कई ट्रीक तो यह आपका क्या करता है एक काच छोड़ा हुआ रहता है इसका इसतेमाल हम लोग इसके लिए करते हैं तो इसका इहां पर 90 डिग्री का एंगल होता है और कोई भी बर्गपीस आपके पास है तो इस बर्गपीस का 90 डिग्री चेक करने के लिए इस बर्गपीस का ये वाला कौन को 90 डिग्री चेक करने के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं ट्राइए इसका नाम होता जिसे आपको हाथ कटने का डर रहा है, नुकिला टाइप के कहीं कहीं मसीनिंग के दोरा तो इसको अम लोग बोलते हैं वर्स तो यह आपका वर के लिए विए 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 वव अपका अंडर कट दिया जाता है मतलब अंदर में थोड़ा सा कट किया हुआ रहा था इसका क्या क लिए उसको अंडर कट दिया जाता है ताकि इसको सेट किया जाए सके तो इसका सही उत्तर आपका सी इसका राइट एंसर हो जाएगा इसको समकून एड़ेश्ट करने के लिए इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं देखिए अगला सवाल के तरफ हम लोग बढ़ते हैं और यह भी आपका IOF फीटर में पूछा गया सवाल है क्या मास प्रोड़क्शन का मतलब पहले आपको समझना है मास प्रोड़क्शन का मतलब क्या हो रहा है मास प्रोड़क्शन का मतलब हो रहा है कि सिमिलर टाइप का प्रोड़क्ट बहु सारे मात्रा में बनाये जा रहा है उ प्राइमिटरानों की बनाते हैं। यह अगर फ्रोड़क्शन ने कही सिर्डी तैसे बहुत प्रॉड़क्शन था लेकिन पार्टिकुलर जो होता है जिसको कहीं हम यूज करना का फैसल का शे सल लेंध का शे प्रिष्ट करते हैं तो इस पैन को आपके लिए प्रेसल नहीं बनायागे लिए इसको कोई भी भी ब्यद्ति खरीच सकता है और सब के लिए उप पेन काम करता है लेकिन हम पार्टिकूलर वही पैन दूसरे मतेरियल का बनाना चाहिए जैसे आप कोई प्रिसाइज मेटेरियल का बनाना चाहते हैं, जैसे आप कोई प्रिसाइज मेटेरियल का बनाना चाहते हैं, जैसे आप उसको सिल्वर का बनवाना चाह रहे हैं, गोल्ड का बनवाना चाह रहे हैं, किसी अलग मेटेरियल का बनवाना चाह रहे हैं, या अलग करने के लिए आपको क्या करना है फास्ट मेजरमेंट करना रहता है मतलब आप एक लाग पीस दो लाग पीस को मेजर करना रहता है तो दो लाग पीस को मेजर करने के लिए हर्च का समान डायमिटर है समान लेंथ है समान वित है तो इसको मेजरमेंट करने के लिए हम लोग क्या करतें गेज का इस्देमाल करते हैं तो इसको새 मोलते हैं जो मलग क्या म destructive means मंक्रोडाक्शन में जो यूज किया जाता है जो इसका सहीं सब्सक्राइब करने करते है यह लेकिन बहुग जादा समयल अप को चोज के करना पाई गा टेंप्लेट, टेंप्लेट मार्किंग करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जीग जो है आपका होल्डिंग डिवाइस है, जीग जो है बर्कपिस को होल्ड करना और गाइड करना, टेंप्लेट जो है इसका इस्तेमाल मार्किंग में करते हैं, मार्किंग करने के लिए करते हैं, बर्कपिस को होल्ड तथा टूल को गाइड करने वाला यंत्र यंत्र है जीग जो है वो आपका बर्कपिस को होल्ड करेगा और टूल को गाइड करेगा जीग के साथ एक और बढ़ाता है फिक्सर फिक्सर का काम है सिर्फ बर्कपिस को होल्ड करना उसका काम टूल को गाइड करना नहीं है लेकिन जीग का काम है आपका क्या बर्कपिस को होल्ड भी करेगा और टूल को गाइड भी करेगा टूल को गाइड भी करेगा हर बर्कपिस के लिए हर जॉब के लिए आपको JIG अलग अलग 높 टाइप का बनाना पड़ेगा तो जीग का बहु सारा टाइप्स होता है समझ गये तो अलग अलग जीग में अलग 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 उसको नाम हम लोग देते हैं जैसे मिलिंग मसीन पर हम काम कर रहे हैं, तो मिलिंघ जीग बोल देता है, अलग-अलग टाइप کا जीग होता है, तो ये आपका आगला सवाल को देखिए, अगला सवाल रहा आपका लिमिट प्लग गेज के गो सीरे का ब्यास बराबर होता है, ए मेक इस तरह का बनावट उसका होता है और यह जो होता है वह आपका एक तरफ गो साइड होता है यह आपका गो साइड रहेगा और इस तरह आपका नो गो रहेगा नो गो रहता है या नो गो रहता है ठीक है इस तरह का आपका प्लग गेज बनाया जाता है अब इससे किया क्या जा माल लिया जाए है आपके पर फीच में अपका फीच में शहां मैं मतश्राइब का कमस्तम इस आपका में ढ checks whenever फ्रांट्पड्गेज अब यह क्या क्या है इसके अंदर डाल करके देखा जा रहा है अब इसको मास पहला वास्तो की गेज जो है उसका इस्तेमाल हम लोग कहां पर कर रहे हैं मास प्रोडक्शन में अभी बाला सवाल आए था मास प्रोडक्शन में हम लोग करते हैं मास प्रोडक्शन में करते हैं मतलब बहु सारा मात्र सिमिलर टाइम का प्रोड़क्ट बहु सारे मात्रा में बनाना है जैसे यही प्रोड़क्ट दो लाग प्रोड़क्ट बनाना है यही सेम टू सेम जो बना हुआ है इसको दो लाग पी सम को बनाना है तो यह आपका एक मास प्रोड़क्शन हो गया अब माली इसका जो होल है इसक कि इसका जो अपर लिमिट होगा मतलब मैकसिमाम कितना बना सकते हैं तो इसको 20.03 mm का बना सकते हैं और इसका लोबर लिमिट मतलब निवन्तं साइ字 और बना की होगा तो निवन्तं पार्टो में कुछ नहीं किया गया है, बीस में 0.03 को एड़ कर दिया गया है, माइस वला में लोबर लिमिट निकल जाता है, बीस में से 0.03 को माइनस करेंगे, तो 19.97 का आ जाता है, तो यह आपके पास एक डेटा हो गया, अब इसको अमलो कितना साइच का बनाएंगे, मतलब इसका ऑने चाहिए, याնी किďरौब कई सही होगा? यही कंडि tobacco contradiction है कि इस्से जॉव आपका, इसे गरूल singles पूप बने और इसे 20.3 से छोटा जोब बने तब ही आपका जॉब सिच में धयादी आपको बहुता जॉब बनता है, अब दिखिए अब इसको जो है आपसे पूछ रहे है कि इसका goh sira goh sira एवला हो गया कब्राश किसके बराबर बनाया जागा तो goh sira का ब्राश जो है वह आपका lower limit के बराबर बनाया जागा यानि कि ए आपका 19.97 का बनाया जागा और ये वाला जो रहेगा वो आपका 20.03 से बनाया जाएगा 20.03 mm का बनाया जाएगा यानि कि आपसे जदी 9 गो सीमा पुछता कि 9 गो किस के बराबर तो 9 गो जो है वो आपका अपर लिमिट के बराबर बनाया जाएगा और यह जो है आपका lower limit के बराबर बनाये जाएगा अब देखिए इसको हम लोग 19.97 का बनाये हैं इसको इसके अंदर डालेंगे यह suppose किजे यह hole जो बन करके यह हमको बनाना था और जो बन करके आया है वो आपका suppose कर लिजे माल लिजे यह जो बन करके आया है यह अभी हमारा जो बन करके आगया वो कितना का बन करके आगया है तो यह आपका 20.01 mm का बन करके आगया suppose कि यह late कर लिए है इसको माल लिए है कि इतना का बन करके आया अब जो है हमारा कहना यह है कि इससे बड़ा होना चाहिए चैया हमने फिगर यहां पर देख लिया डेटा तो यह तो पता चल रहा है कि इससे 19.97 से बड़ार और 20.00 बन खाय मेंग 예 कहाए। 54 तो इसके अंदर अराम से चला जाएगा। उसी थरह से जब हम इसको लाईगे और इसको डालें तो इसके अंदर नहीं जाना चाहिए। तो यह गो बला गो होना चाहिए.. नो गो बला नो होना चाहिए। तो इस कंडिशन में हम क्या बोलेंगे कि हमारा जॉबह घ्र HC अब हम बना हुआ है एक और एकजम बंपल ये जो हमने आपको 20.03 इसको हम थोड़ा सा करते हैं इसको थोड़ा सा ये चेंज करते हैं और चेंज करने के बाद इसको 20.04 अशा कर देते हैं प्रीज शार कम 55Ge Cinnamon कर देते हैं जर मतलब इसको लाएंगे और इसको हो तो डालें गे तू आ यह 20.03 कहता यह 20.04 का है तो व्यति हुआ फो सी लाव भी इसके अंदर चला जाएंगा तो जब ओक सीरा आपका क्या हो रहा था 9 हो रहा था और इहां पर गो हो जा रहा है, अंदर चला जा रहा है, मतलब क्या होगा, कि उसके अनुसार ये प्रोड़क्ट जो है, इसके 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 अनुसार ये बात को समझ गये हैं, इसको लोबर लिमिट के गो साइड वाला को, गो सीरे को किसके बरावर बनाना पड़ेगा, तो नियुंतम साइज के द्वारा, मतलब आपका नियुंतम स्विकरित साइज के द्वारा, मतलब आपका नियुंतम स्विकरित साइज जो है, उसके उसके खीक है बखको समझ गय हैं तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले देखे बहँ आखा एक चो कम में परियोग करते हैं वाइर गेज बहा है। ड्रिल का एंगल मापने में, चिप मापने में, पीछ मापने में या तार सीट की मोटाई मापने में. तो वायर गेज जो होता है वो आपका सर्कूलर एक आपका इस तरह से वायर का ये बना हुआ रहता है. अलग अलग सेप का ऐसे बना हो रहता है पुरा राउंड में पुरा गोल पुरा सर्किल में बना हो रहता है 36 इस पे यह रहता है एक से 36 तक मार्किंग किया हो रहता है इससे हम लोग करते क्या है यह सवाल पहले भी आ चुका है किससे हम लोग करते क्या है तो इससे हम लोग करते है कि तार की मोटाइम आपना है या जो एलेक्टिक वायर होता है उसकी मोटाइम या सीट की मोटाइम आपने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं यहीं कि इसका डी आप्शन इसका राइट एंसर है डी आप्शन इसका राइ जिस सपने को लेकर के आप पढ़ाई कर रहे हैं, वहां से ये सवाल पुछा गया है, तो ये जो भी सवाल करवाया जाता है, ये सब सवाल आपका कहीं ने कहीं, किसी ने किसी बोर्ड में रिपीट होते रहता है सवाल, और चांसेस है कि आपका जो असिस्टेंट लोको पाइल का जवाब जो है, उसको कमेंड किजिए और लोगों तक सेयर किजिए वीडियो को लाइक किजिए, कि टेली असकोपिक गेज किस काम आते हैं, अस्कुरू पीच मापने को, बड़े सुराक का अंतरिक ब्यास के लिए, या टेप मापने को, या स्लोट मापने को, टेली असको आपका एक्स्टेंड करता है, आपका इसका साइज जो है, आपका बढ़ता है, ऐसे बढ़ता है, अब आप किस क्या करिएगा, बड़ा कोई अंतरिक होल है, वो आपका बड़े सुराक है, वो आपका इंटर्नल होल, यहां से का हमको इसको होल को मेजर करना है, यहां का, तो lock करके बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद यह जो T था इस T का जो यहाँ पे यह जो निकला है इसको हम लोग क्या करेंगे मेजर कर लेंगे तो इसका हम लोग को क्या करेंगा डाया पता चल जागा डाया मीटर यानि कि इसका सही उत्तर क्या हो जागा कि बड़े सुराख की बड़े सुराख का बड़े सुराखों का आंतरिक व्यासमापने के लिए टेलियोस्कोपिक गेज का हम लोग इस्तेमाल करते हैं यानि कि जो आपका सुराख है मतलब जो आपका होल है उसके इंटर्नल डायामीटर को मेजर करने के लिए बड़े होल के इंटर्नल डायामीटर को मतलब आपका लार्ज होल के इंटर्नल डाया को मेजर करने के लिए टेलियोस्कोपिक गेज का इस्तेमाल किया जाता है टेलियो कोल इंडिया में पूछा गया सवाल है फिटर का 2013 में तो यह आपका बार्नियर बेवल प्रोटेक्टर का सिधान्त क्या है किस सिधान्त पे एक आर्ज करता है यह आपको बताना है क्या यह नट बोल्ट के सिधान्त पे काम करता है या a screw thread के सिधान्त पे काम करता है या 2 a scale के अंतर पर करता है या lead और pitch के सिधान्त पर करता है तो जहां भी barnier सब्द आएगा barnier bevel protector हो, barnier caliper हो barnier से related barnier height gauge हो barnier depth gauge हो वो सब का सिधान्त जो होता है 2 a scale के अंतर पे काम करता है तो यह आपका C option इसका right answer हो जाएगा nut और bolt के सिधान्त पे, screw thread के सिधान्त पे, pitch पे lead पीच पे यह सब जो है आपका micrometer जो होता है इस सिधान्त पे काम करता है इसमें आप barnier bevel protector से हम लोग angle measurement करते हैं angle measure करते हैं angle measure करने वाला एंतर है इस से हम लोग list count जो होता है मतलब कितना accuracy के साथ हम लोग measure कर सकते हैं list count जो होता है एक बटा में 12 degree एक बटा में 12 degree यानि कि या 5 minute का measurement करता है 5 minute का measurement करता है छोटा से छोटा ठीक है तो यह आपका 2 scale के अंतर के principle पे अंतर के सिधानत पे एक काम करता है समझ गया है बार्नियर बेवल प्रोटेक्टर और यह देखे आगला सवाल building परकार का फास्टनर है या ररभी गोरकपूर में सवाल पूछा है 2001 में पूछा है क्या building अस्थाई या आर्दस्थाई या अस्थाई या उपरक्त सभी तो building किस परकार का फास्टनर है फास्टनर का मतलब होता है जोडने वाला जोडने वाला यांतर हमने आपको पहले भी बताया है कि जो हम लोग mechanical engineering में mechanical industry में जो जोडते हैं वो हम लोग तीन तरह से जोडते हैं या तो isthai, जोडते हैं, या ardiasthai जोडते हैं, या asthai जोडते हैं. Aasthai, Ardasthai और asthai जो आपकी option में भी दो दिख रहा हैं. तो इसको हम लोग कैसे divide करते हैं कि कौन asthai है, कौन ardoasthai है और कौन asthai है. तो asthai का मतलब यह हुआ कि एक बार जदी जुड़ गया, क्केuzcraft को कि युद्ध करने होगे by C अब कि पर्मानेंट का मतलब क्या होता हैcak मतलब कि एक बार लग गया तो अब उसको निकाला नहीं जा एगा समझ गए तो वही तरह से जोड़ जो होता है वो आपका एक बार जुड़ गया तो अब उसको तोड़ियेगा तो अब वो टूटने वाला नहीं है तो बेल्डिंग जो है वो आपका किस में आता है तो बेल्डिंग जो है वो आपका परमानेंट फास्टनिंग डिवाइस में यानि आपका अस्थाई परकार का Fashner है तो सब से पहला बात तो इह वगित की इसका उद्थार आपका C एंपसर इसका राइट एंसर हो गया स्थाई जिसमें आपका बेलिंग हो गया ब्रेजिंग हो गया सोल्ड्रिंग हो गया ऐृसर अर्ध जाय रो तो आस्थाई होगी आपका क्या जैसे नट और बोल्ट जिसको हम लोग टेंपरोरी बोल रहे हैं जोड़ना है तो जोड़ना चाह रहे हैं तो खोल दिये तो इसमें आपका नट बोल्ट बगेरा आ जाएगा अब अर्दस्थाई में क्या आता है सर आप से पूछा जा सकता है कि अर्दस्थाई में क्या होगा तो अर्दस्थाई में होगा कि आप एक बार जोड़ दिये लेकिन आप चाहते हैं तो उसको खोल सकते हैं लेकिन खोलिएगा तो जो जोड़ने वाला जो आपका डिवाइस है न वो डिवाइस आपका खराब हो जाएगा वो यंत्र आपका खराब हो जाएगा जैसे आप रिपीट किया हुआ चीज देखे होंगे जिसको हम लोग जो टर्म है रिविट इसको इस्तेमाल बोलते हैं बोल चाल में लोग रिपीट बोल देते हैं लेकिन उसका सही उचारण जो है रिविट होता है रिविट तो रिविट जो होता है रिव पिलसे आप तो पार्ट में थे लिए उच्शाब को जड़ते है तो घर मारते थो जूड़ सकता है कि आप JUST पे आप उचिया थो जोड़आ से कि धी कि अंबस्ते टो अन्वीच टो से जूर सकता है कि आप का जौund वाला जो एंज है जनुड़ने वाला जो ढूड़ भा स्थाई में नट औरब टाजागा, नट औरबोल्ट औरबोल्ट ठीक है, अरद अस्थाई में क्या हो जाएगा, रिविट, कि अबुदिट यह हो जाएगा अस्ताई में क्या हो जाएगा बेल्लि कि समझ गए हैंै , तो शहि आपका सही इध्र डाइगा समय गए हैं Aur यह आप आज का लस्ट सवाल था और फिर हम लोग अगले कले सामें न्य नए नए सवालों को ले करके नए जोस, नए उर्जा और नए कंसेप्ट के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, भाई भाई, जैहिन, जै भारत कर दो मिलते हैं, जैहिन!